हेलो एवरीवन, सभी साथियों को नमस्कार। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक स्टडी चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, वेल्डर्स ट्रेड का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर छूट गया है, तो मुझे जितने क्वेश्चन शेयर किए मैं आप लोगों के लिए शेयर कर रहा हूं। सबसे पहले रजित भाई का बहुत बहुत धन्यवाद और अजीत भाई का धन्यवाद बहुत बहुत, जो कि हमें क्वेश्चन सेंड किए। जिस ये क्वेश्चन उन्होंने सेंड किए और उनकी मदद से आप लोग इन क्वेश्चनों को देख सकेंगे। साथियों, उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, क्वेश्चन दिखाएंगे आपको पूरा। और हाँ, पार्ट वन पार्ट टू welder वालों के लिए अगर आपकी एग्जाम नहीं हुई है तो पार्ट वन पार्ट टू इसी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन है। अगर पार्ट वन पार्ट टू आप देख लेते हो तो अड़तीस में से पैंतीस क्वेश्चन हंड्रेड टेन परसेंट आप लोग करके आओगे, ये मैं आप लोगों से प्रॉमिस करता हूँ। और साथियों, एएलपी की स्टार्ट करेंगे क्लासें, लोको पायलट में आएगी साठ हज़ार वैकेंसी, उसकी हम तैयारी करवाएंगे। तो जल्दी से आप घंटी को प्रेस कर लें और पर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। उसकी फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी करवाएंगे, जो दो हज़ार अठारह में वैकेंसी आई थी उसके प्रीवियस पहले पेपर करवाएंगे, ठीक है। तो आप लोग जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करें और लिंक डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप की, तो उसको आप जरूर ज्वाइन करें, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें, ठीक है। वहाँ पर मैं अपडेट देता रहूँगा। चलिए, पहला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, तो यहाँ पर देख सकते हो स्क्रीनशॉट उन्होंने मार लिए थे, तो उन्होंने मुझे भेजे हैं, ठीक है। चलिए, मुझे कैसे ही भेजे मुझे नहीं मतलब, अगर आप भी शेयर करना चाहते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो आप भी अपने क्वेश्चन को शेयर कर सकते हो। तो जी एम ए वेल्डिंग में ग्रूव वेल्ड द्वारा किस प्रकार के जॉइंट बनाए जाते हैं, तो किसके बनाए जाते हैं? अगर आप एग्जाम में ए ऑप्शन लगाए हो बट वेल्ड, तो ये आपका यहाँ पर क्वेश्चन सही हो जाएगा और दो नंबर यहाँ से आपके क्लियर हो जाएंगे। इस बात को आप अच्छे से समझ लेना है, ठीक है। चलिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन हमारा क्लियर हो जाएगा, दो नंबर यहाँ से क्लियर अगर आप करके आए। आगे क्वेश्चन पूछा गया था, सम मर्जड आर्क वेल्डिंग में एक्स के रूप में चिन्हित भाग बताना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें एक्स के रूप में चिन्हित भाग है, उसको हमें बताना है, उसे क्या कहते हैं। अगर आप एग्जाम में ऑटो टार्च लगा के आए हो, A B option is the right answer. जितने भी साथी बी ऑप्शन लगा के आए बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। बी ऑप्शन वाले सभी साथी हमारे सही हो जाएंगे, जितने भी लोग बी ऑप्शन लगा के आए, बहुत शानदार। चलिए आगे देखते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन, अगर आप बी बी ऑप्शन लगा के दो नंबर यहाँ से क्लियर हो जाएंगे, मैं क्लियर करता चलूँगा, ठीक है। चलिए, आप भी क्वेश्चन आंसर कमेंट करते चलिए साथ में, इससे पता लग जाएगा आपकी तैयारी कैसे चल रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, टीआईजी वेल्डिंग में उच्च गलनांक का नॉन कॉन्ज्यूमे कॉन्ज्यूमेबल इलेक्ट्रोड मतलब कौन सा है, तो कौन सा है? अगर आप एग्जाम में लगा के आए हो सी ऑप्शन, यानी कि टंगस्टन इलेक्ट्रोड। टंगस्टन इलेक्ट्रोड जितने भी लोग सी ऑप्शन लगा रहे हैं बिल्कुल सही, आपका ये क्वेश्चन सही हो जाएगा और दो नंबर यहाँ से भी आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए वीडियो को एंड तक बने रहना, स्किप नहीं करना है, बिल्कुल ध्यान से मेरी बात को समझते चलना, ठीक है। थोड़ी अब बाद में डिस्कस करेंगे आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट। लेजर बीम वेल्डिंग में किस क्रिस्टल का उपयोग किया जाता है, तो किस क्रिस्टल का उपयोग करेंगे आप अगर एग्जाम में लगा के आए रूबी, तो रूबी आपका सही आंसर हो जाएगा। जितने भी लोग अगर बी ऑप्शन लगा के आए हैं बिल्कुल सही, यहाँ से आपके दो नंबर क्लियर हो जाएंगे। कितने? दो नंबर आप लोगों के यहाँ से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, बहुत ही शानदार तरीके से। चलिए question number next, next question पूछा गया था, वेल्ड ज्वाइंट में वेल्डिंग प्रक्रिया किस नगेट का निर्माण करती है, तो किसका करती है? अगर आप एग्जाम में क्या लगा के आए, अगर आप एग्जाम में स्पॉट वेल्डिंग यानी सी ऑप्शन कितने लोग लगा रहे हैं, सी ऑप्शन अगर आप लगा रहे हो तो यहाँ से आपका दो नंबर यहाँ से भी आपका क्लियर हो जाएगा। हर क्वेश्चन दो नंबर का रहता है। चलिए अगर आप ये गलत करके आए तो आपका गलत हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। वर्न आउट शाफ्ट के निर्माण के दौरान इलेक्ट्रोड कोण क्या होना चाहिए, कितना होना चाहिए? सभी साथी कमेंट करेंगे फटाफट। बहुत बढ़िया, अगर आप आंसर सी ऑप्शन लगा के आए हो, सी ये वाला सत्तर से अस्सी डिग्री, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा और दो नंबर आपके यहाँ से भी क्लियर हो जाएंगे। बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन ये रहा। ये क्वेश्चन कह रहा है लेजर बीम वेल्डिंग में किस रॉड का उपयोग किया था, तो रिपीटेड क्वेश्चन हो गया, कोई दिक्कत नहीं, तो रूबी एकदम सही आंसर हो जाएगा, रूबी एकदम सही आंसर इसका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक खारिज इलेक्ट्रोड के अंतिम बट का नाम क्या है? अंतिम बट का नाम क्या हो जाएगा? अगर आप एग्जाम में लगा के आए हो क्या स्टब एंड, यानी कि C option is the right answer. जितने भी साथी सी ऑप्शन लगा के आए हैं वो एकदम सही आंसर इसका लगा के आए हैं। सी ऑप्शन वाले सभी साथी हमारे सही हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ये हमें उन्होंने किसी के वीडियो से कट करके भेजे हैं, लेकिन ये सभी निमी क्वेश्चन है और ये उन्हें पता था कि ये ये क्वेश्चन पूछे गए तो उन्होंने मुझे शेयर कर दिए तुरंत सेंटर पर। ठीक है, चलिए फाइलों की किस कट में दांतों की दो पंक्तियां आपस में तिरछी रहती ही हैं, तिरछी होती हैं, तो आप क्या बताएंगे सर इसका राइट ऑप्शन? अगर आप बी ऑप्शन लगा के आए, जितने भी साथी बी ऑप्शन लगा के आए हैं बिल्कुल सही, और बी ऑप्शन यहाँ से सही हो जाएगा और दो नंबर आपके क्लियर है। साथियों ऐसे ही रोज़ाना अगर आप वीडियो चाहते हो पल पल के अपडेट और क्वेश्चन, तो चैनल को सब्सक्राइब जल्दी कर लें। ये गलती बिल्कुल ना करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो वीडियो नहीं मिलेगी आपको। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में उसके बेल आइकन उसको भी प्रेस कर लें, ठीक है। और free of cost railway loco pilot की हमारी तैयारी चलेगी। चलिए अगला क्वेश्चन ये है। अगला क्वेश्चन है, हथौड़े का कौन सा हिस्सा हैंडल को कठोरता से फिट करने के लिए आकार में लाया जाता है? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, वो होता आयल होल। अगर आप बी ऑप्शन लगा के आए हो तो यहाँ से भी आपके दो नंबर क्लियर हो जाएंगे और दो नंबर आपके एग्जाम में पास करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, ठीक है। कोई अगर दो नंबर से फेल होता है तो उसके लिए एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए अगर बी ऑप्शन आप लगा के आए हो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन क्या पूछा गया था, ग्राइंडिंग व्हील और वर्क रेस्ट के बीच एक पेडे रेस्ट पेडेस्टॉल ग्राइंडर में कितना अंतर रखा जाता है? तो कितना अंतर रख सकते हैं हम? हम हमेशा याद रखना दो से तीन एम एम, दो से तीन एम एम मतलब सी ऑप्शन। कितने लोग सी ऑप्शन लगा रहे हैं? जितने भी लोग सी ऑप्शन लगा रहे हैं बिल्कुल सही, यहाँ से भी आपके कितने दो नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे। मेरी बात को समझ चुके? मैं फिर एक बार कहना चाहूँगा, अगर आपका एग्जाम नहीं हुआ है, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पार्ट टू पार्ट वन लगभग एक एक घंटे की वीडियो है, उनको फास्ट रिवीजन कर लें अगर आपको पैंतीस अड़तीस में से चौंतीस पैंतीस क्वेश्चन सही करने हैं तो ठीक है। तो वहाँ आके आप लोगों की जिम्मेदारी है क्या करें तो क्या नहीं। मेरा काम है जितना मैं आपको लिए अपनी मेहनत से पूरा एफर्ट कर रहा हूँ, मैं कितनी बहुत सारे ट्रेड को कवर कर रहा हूँ अकेला, ठीक है, ये अपने आप में एक बड़ी बात है। ठीक है, चलिए तो इसका सी ऑप्शन जितने भी लोग लगा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलेंडर वाल्व खोलने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो आप क्या कहेंगे सर, इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, स्पंडल। जितने लोग स्पंडल की लगा रहे हैं बिल्कुल सही, यहाँ से आपका दो नंबर क्लियर हो जाएगा, हो जाएगा दो नंबर एकदम क्लियर हो जाएगा, इस बात को आप ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वेल्ड विथ वेल्ड वीड पर अर्थ पर पत्र को जमा करने के लिए या करने वाले का नाम क्या है? तो आप क्या बताएंगे? अगर आप एग्जाम में क्या लगा के आए हो, शुद्धिकरण, बिल्कुल सही, शुद्धिकरण यानी कि हम कह सकते हैं ए ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा और दो नंबर आपके यहाँ से क्लियर हो जाएंगे, इस बात को आप समझ लेना। ठीक है, अगर आप लगा के आए हो तो बहुत बढ़िया। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन है, यदि एक ही लेवल में दो मेंबर को वेल्ड किया जाता है तो ज्वाइंट का नाम क्या है? उस ज्वाइंट का नाम बताना है। बताइए, सभी लोग कमेंट करेंगे, lap joint, T joint, butt joint, H joint, बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करेंगे। बहुत बढ़िया, उसे क्या कहेंगे? अगर आप सी ऑप्शन लगा के आए हो उसका बिल्कुल सही हो जाएगा और यहाँ से आपके दो नंबर आपके यहाँ से भी क्लियर हो जाएंगे, इस बात को समझ लेना। टी ज्वाइंट नहीं होगा, मैं फिर बोल रहा हूँ, बट ज्वाइंट अगर आप लगा के आए हो तो यहाँ से आपके दो नंबर क्लियर हो जाएंगे। बहुत मेरी बात को समझ रहे हो, ध्यान से सुनना इस बात को। चलिए अब आखिरी समय है, बाकी आप लोग क्या करें क्या नहीं पूरी साल ये भूल जाइए। ठीक है, चलिए ग्रुप वेल्डिंग की ऊर्ध्वाधर स्थिति के रूप में क्या परिभाषित किया गया था? One G, two G, three G या सिक्स जी? बताइए फटाफट कमेंट करेंगे। बिल्कुल सही, जितने भी लोग इसका आंसर लगा रहे हैं three G, three G is the right answer वाले सही हो जाएंगे। दो नंबर आपके यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। कितने? दो नंबर यहाँ से भी आपको मिल जाएंगे, इस बात को आप अच्छे से याद रखना। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन पूछा गया टीआईजी वेल्डिंग में निम्न में से किस गैस का उपयोग किया जाता है? देखो गैस का पूछा गया, कौन सी गैस का? Helium, oxygen, hydrogen, carbon dioxide. अगर आप एग्जाम में क्या लगा के आए हो? हीलियम। जितने भी लोग हीलियम लगा के आए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा और दो नंबर आपके यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। कितने? दो नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे, इस बात को आप अच्छे से याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे हमारा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, देख सकते हो यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सी आग में सहायता नहीं करती है? तो कौन नहीं करती है? तो ईंधन भी करता है, ऑक्सीजन भी करता है, लेकिन एग्रीसन नहीं करता है, वो एग्रीसन भी करता है लेकिन क्या नाइट्रोजन नहीं करता। बिल्कुल सही, डी ऑप्शन अठहत्तर का हमारा सही ऑप्शन होगा। जितने भी मतलब कि अठहत्तर नंबर क्वेश्चन था पूछा गया था, ठीक है, तो बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा डी ऑप्शन। जितने भी लोग लगाए D option is the right answer हो जाएंगे। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार तरीके से यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, एल्यूमिनियम वेल्डिंग में किस प्रकार की ध्रुवता का उपयोग किया जाता है? रेक्टिफायर सेट, एसी ट्रांसफर, विपरीत ध्रुवता, सीधी ध्रुवता। आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। सही आंसर आप क्या लगाएंगे? सही आंसर आप लगाएंगे विपरीत ध्रुवता is the right answer, C option. काफ़ी लोग सी आंसर लगा रहे हैं। कहने का मतलब आप लोगों की तैयारी बहुत ही बेस्ट तरीके यानी अच्छे तरीके से आपके एग्जाम की तैयारी चल रही है। जिन लोगों की नहीं चल रही है, आप लोगों का अगर एग्जाम एक दो दिन बाद है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में बार बार बोल रहा हूँ, इसीलिए उसको आप फॉलो करें। ठीक है, चलिए इसका सी आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये रहा, ऊर्ध्वाधर स्थिति में वेल्डिंग करते समय इलेक्ट्रोड का कोण क्या रहता है, कितना कोण रहता है वो हमें बताना है। कुछ नहीं, अगर आपको पता होगा आस-, आसानी से कर सकते हैं। 80 से लेकर 90, C option is the right answer. जितने भी लोग सी ऑप्शन लगा रहे हैं वो एकदम अपने आप में सही आंसर लगा रहे हैं, इस बात को आप अच्छे से समझ लेना। सी आंसर सही आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, जितने भी लोग सी आंसर लगाए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, पतली सीट धातुओं में किस प्रकार की आर्क लंबाई का उपयोग किया जाता है? तो किस प्रकार की करेंगे, आप बोलेंगे सर हमारा इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। जो भी आंसर हो आप लोग हमें कमेंट करके बताना है, मैं नहीं बताऊंगा, आप लोग हमें कमेंट करके बताएं, क्योंकि इससे ये पता लगेगा आप लोगों की तैयारी कैसे चले। फिर मैं कहना चाहूँगा आप लोगों से, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में उसके बेल आइकन उसको ऑल पर प्रेस कर लो। अब करो या मरो की तरह हम करेंगे आपको तैयारी और आपको करवा रहे हैं, ठीक है। चलिए लिंक डिस्क्रिप्शन में पार्ट वन पार्ट टू उनको देख लो, और बहुत ही जल्द हम एम्प्लॉयबिलिटी में लेके आएंगे। एम्प्लॉयबिलिटी में क्वेश्चन क्या पूछे गए, ठीक है, उसके भी लेके आ रहे हैं बहुत ही जल्द। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।